नमस्कार, आज का हमारा पार्ट है The Portrait of a Lady, Khushman Singh Ji के जारा लिखा गया है ये अपनी दादी के बारे में उन्होंने एक चित्र बनाया है यानि कि लिख करके अपनी दादी मां का एक उन्होंने व्रिद्ध चित्र बनाया है वे कहते हैं कि उनकी दादी और लोगों की दादी की तरह ही एक ब्रिद्ध महिला थी ओल्ड वूमन थी वो, 20 वर्सों से मैं उसे जानता था वो कहते हैं कि वो उसे 20 वर्सों से जानते थे और उनके चेरे पर जुरियां थी लोग कहते हैं कि वह कभी बहुत सुन्दर हुआ करती थी उनके पती भी थे लेकिन यह बात लेखक के लिए मानना कठिन था कि उनके पती थे लेखक के दादाजी का चित्र ड्राइंग रूम में अंगीठी के उपर लटकावा था और उन्होंने बड़ी पगड़ी धीले ढले वस्त्र पहने वे थे उनकी दाड़ी भी थी जो उनकी चाती के हिस्से को ढखती थी कम से कम वैस सो वश के दिखाई देती थे और इस प्रकार के व्यक्ति नहीं दिखते थे कि उनकी पत्मी भी है या बच्चे भी हैं लेकिन वह ऐसे दिखते थे मानों उनके बहुत जादा पोते-पोतियों हो यानि कि वह बहुत ही बुजुर्ग दिखाई देते थे जहां तक लेखक की दादी के युवा और सुन्दर होने की बात है तो यह विचार भी भेंकर पतिक्रिया पैदा करने वाला था क्योंकि दादी इतनी सुन्दर दिखाई नहीं देती थी लेखक की दादी लेखक को हमेशा खेलों के बारे में बताती थी जो वह बच्वन में खेला करती थी और यह उसके लिए बिलकुल मुर्गता पूर्ण और एशोभनिय प्रतीत होता था और हम इसे पैगंबरों की कहानिया जैसा मानते थे क्योंकि लेखक को ये विश्वास नहीं होता था कि उनकी दादी खेल भी खेला करती थी वह जो थी लेखक की दादी बहुत ही छोटे कद्गी मोटी सी और कुछ जुकी हुई सी थी उनके चेहरे पर काफी जुरियां थी लेखक का विश्वास था कि वह हमेशा ही जुरियों वाली रही होगी और वह इतनी बुड़ी थी कि इससे ज़्यादा बुड़ी नहीं हो सकती थी क्योंकि लेखक उनको 20 साथ से उसी प्रकार से देखता चला आया था और वह बेदाग सफेद कपड़े पहन कर घर में थोड़ा लंगड़ाती हुई सी घुमती थी और उनकी पीठ जो थी उसको जुकने से बचाने के लिए वह अपने कमर पर अपना हाथ रखती थी दूसरे हाथ में वह माला रखती थी और मोतियों को घुमाती रहती थी ये चान्दी जैसे बाल पीले और सिकड़े हुए चेहरे पर बेतर्तीब तरीके से बिक्रे हुए रहते थे और उनके होट हिलते रहते थे कोई प्रार्थना जैसे वो करती रहती थी हाँ वह सुन्दर थी लेकर कहता है वह परवतों में शीत के द्रश्यों की तरह थी सवच्छ स्फेद शांती का विष्टिच छेत्र जहां शांती तिता संतो समाया था लेखक क्या कहता है कि उनका चेहरा देखकरके बिल्कु शांत जैसे कोई द्रिश्य हो सरदी में जैसे पहाडों पर जब हम जाते हैं तो वहां बिल्कु शांती नजर आती है उस प्रकार से उनका चेहरा सफेद वालों के भीतर बिल्कु शांत नजर आता था लेखक और लेखक की दादी दोनों फ्रेंड्स थे उनके माता पिता ने लेखक के माता पिता ने दादी के पास उनको छोड़ दिया था जब वो अपने आपको शहर में सेट करने के लिए चले गए थे वो उन्हें सुबह उठाती और स्कूल के लिए तयार करती थी नहलाती, कपड़े पहनाती और सुबह की प्रार्थना को वह अपने स्वर में गुनगुनाती रहती थी लेखक को लगता था कि वह उस प्रेयर को याद कर लेगा मैं सुनता था क्योंकि मुझे उसकी आवाज सुन्दर लगती थी, अच्छी लगती थी लेकर कहता है परन्तु मैंने कभी इसे सीखने की परवाह नहीं की फिर वह मेरी लकडी की तक्ती ले आती तक्ती होती थी, पहले लिखने के काम में ली जाती थी पहले लिखने के लिए नोटबुक्स नहीं होती थी, तो तक्ती पर लिखा जाता था और पहले उसे धोया हुआ और पीली मिट्टी से लेपा हुआ होता था तक्ती पर लिखने के लिए पहले उसे मिट्टी घोल करके उस पर एक पेस्ट का लेप लगाया जाता था और एक छोटी सी मिट्टी की दवात और एक लाल कलम इन सब को वह एक बंडल में बान देती और फिर लेखक को दे देती एक मोटी बासी रोटी पर थोड़ा मखन और चीनी लगाती और हम नाश्ता करते और स्कूल जाते वह कई बासी रोटियां अपने साथ गाउं के कुत्नों के लिए भी ले करके जाती थी लेखक की दादी हमें शाउस के साथ स्कूल जाती थी क्योंकि स्कूल मंदिर के साथ ही था पुजारी, वर्ण माला और सुभह की प्रार्थना उन्हें सिखाता था जब बच्चे लाइन में बरामदों में दोनों तरफ बैठ करके अलफबेट्स पढ़ते थे तो एक साथ मिल करके प्रार्थना भी किया करते थे और दादी मंदिर में बैठ करके पुजापाट किया करती थी और जब दोनों का काम हो जाता तो दोनों साथ ही वापस आ जाते इस समय गाव के कुट्टे उन्हें मंदिर के दरवाजे पर मिलते और दादी जो रोटियां साथ ले करके जाती थी वो उने खिला देती वे कुत्ते जो थे घर तक लेखक का पीछा करते थे और इस प्रेकार रोटियां उने लेखक फेंकता रहता था जब माता-पिता यानी लेखक के माता-पिता शहर में सेढ़ हो गये और यहां हमारी मित्रता में एक मोड आ गया तर्निंग पॉइंट आ गया दादी की मित्रता में यद्यपी हम एक ही कमरे में रहते थे मेरी दादी अब मेरे साथ स्कूल नहीं जाती थी दादी स्कूल में साथ नहीं जाती थी जैसे जैसे समय बीता बहुत सारे वश बीत गए तो लेखक को लेखक की दादी कम मिलने लगे कुछ समय तक वह लगातार जगाती रही और स्कूल के लिए तयार करती रही जब वापिस आता तो पुछती की अध्यापक ने उनको क्या पढ़ाया यानि टीचर ने उनको क्या पढ़ाया और लेखक उनको कुछ अपने जो उन्होंने अंग्रेजी के वर्ड मिनिंग्स पढ़े होते थे और कुछ साइंस की बाते या गुरुत्वा करिशन का नियम लॉफ ग्रैविटी और ये सब उन्हें आर्किमटीज का सिधान्त प्रिच्वी गोल क्यों हैं ये सब बाते बताती थी और वहें दुखी हो जाती थी ये सब सुन करके वहें मेरे पाठों में मेरी साहता नहीं कर सकती थी वहें अंग्रेजी स्कूल में पढ़ाई जाने वाली बातों पर विल्कुल भी विश्वास नहीं करती थी और लेखक को इस बात का दुख है, दुख था कि वहाँ परमात्मा और धरमकरंथों के बारे में कोई भी शिख्षा नहीं दी जाती थी, यनि कि धरम की कोई शिख्षा वहाँ नहीं दी जाती थी एक दिन लेखक ने आकर के बताया कि उन्हें म्यूजिक सिखाया जा रहा है और यह सुनकर के वहाँ बहुत प्रेशान हो गई क्योंकि उनके लिए म्यूजिक सीखना बुरी बात था और यह एक बिखारियों का काम माना जाता था, उसने कुछ नहीं कहा परन्तु चुप रहे गई, यनि चुपी में वहम मना कर रही थी क्योंकि उसे ये सब पसंद नहीं था इसके बाद वहम उससे कभी कभार बोलती थी, जब लेखक उनिवस्टी में जाता है, तो उसे एक अलग कमरा दे दिया जाता है और इस प्रकार से उनकी दादी के साथ मित्रतक खतम हो जाती है मेरी दादी जी ने एक अंतता को बिना किसी प्रभाव की सिकार कर लिया यानि कि अब वह अकेली रहने लगी थी, लेकिन अपना चर्खा वह नहीं छोड़ती थी सुर्योदेशी सुर्यास्त यानि सुभह जब सूरज उकता था तब से सूरज छिपने तक वह चर्खे पर रहती और अपनी क्रार्थना भजन गाती देहती थी केवल दो पहर में वह थोड़ा आराम करने के लिए चीडियों को दाना डालती जब वह बरामदे में बैटकर रोटी के छोटे छोटे टुकडे तोड़ती थी तो सैक्ड़ों चिडियां उनके चारों तरफ एकट्थी हो जाती और वो चिडियां चहचाहट से सचमुझ के पागल खाने जैसा जिश्य बना देती थी ऐसे लगता था चिडियों को देखकर क्या लगता था कि जैसे कोई पागल खाना हो कुछ चिडियां उनकी टांगों के पास बैठ जाती कुछ कंधों पर कुछ सीर पर तो वह हस्ती मुस्कुराती रहती थी लेकिन चिडियों को कभी भगाती नहीं थी और यह सबसे अच्छा समय होता था जब लेखक आगे की पढ़ाई के लिए विदेश जाने का निश्य कर लेता है तो उसे विश्वास हो जाता है कि दादी बेचेन हो जाएंगी क्योंकि उन्हें पांच परश के लिए दूर रहना था और उसकी उम्रे में कोई कुछ नहीं बता सकता था परन्तु दादी बता सकते थी लेकिन वह भावना में बहने वाली महिला नहीं थी वह लेखक को स्टेशन पर छोड़ने आती है और कुछ भी नहीं कहती है नहीं कोई भावना बैय ब्यक्त करती है कि उसे दुख हुआ या दुख नहीं हुआ उसके होट प्रार्थना करते हुए हिलते और उसका मन प्रार्थना में खोया हुआ था और उनके अंगुलियां जो थी वो माला के मोटियों को रट रही थी उन्होंने लेखक का माथा चूमा और जब लेखक चला गया तो मैंने उस गीले निशान की चाप को अपने पास रखा यानि कि दादी की आँखों से जो आशू आ गए थे बहे लेखक को महसूस हो गया था पांक साल बाद जब लेखक घर पर आता है तो उन्हें स्टेशन पर मिलता है वह एक दिन भी अधिक बुढ़ी दिखाई नहीं थी क्योंकि पांक साल जैसे वो पहले छोड़ करके उनको गया था वैसी ही वो दिखाई दे रही थी उसके पास अभी भी बातों के लिए समय नहीं था मेरे आने के पहले दिन भी उसके उसने सबसे खुशी के पल उसके साथ थी जब वहचीडियों को अधिक समय तक बनावटी डाट फटकार के साथ खाना खिला रही थी शाम को उसमें एक बदलाव आया और उसने प्राथना नहीं की आसपडोस की महिलाओं को इकठा किया एक धोलक लिया और गाना शुरू कर दिया कई धंटों तक वह पुरानी धोलक की धिली खाल पर थपकी देती रही और युद्धाओं के बापिस घर लोटने वाले गीत गाती रही जब सैनिक युद से लोट करके आते हैं तो घर की महिलाएं गीत गाती थी उसी प्रकार से वह भी गाती रही और उसके अगले दिन ही वह बिमार हो गई उन्हें बुखार हो गया डॉक्टर को दिखाया गया तो उन्होंने कहा कि बुखार उतर जाएगा लेकिन दादी का मानना कुछ और था वह नहीं मानती थी कि उनका बुखार उतर जाएगा इस बात का लेखक ने विरोध किया वह शंती से विस्तर पर लेट कर फिर से प्राथना करती रही और माला जबती रही इससे पहले कि हम संदेह भी कर सकते उनके होट हिलना बंध हो गए यानि कि अब वह मृत्यू को प्राप्त हो गई थी उनकी उंगलिया निर्जीव हो गई थी उनमें जान नहीं रही थी और बिलकुल उनके चेहरे पर एक पीस्फुल बिलकुल पीला हो गया था उनका चेहरा येलो पेल हो गया था और वह मर गई है लेखक को विश्वास हो गया कि वह मर गई है एक रिवाज होता है जिसमें उन्हें विश्टर से उठार कर फर्ष पर लेटा थिया गया वी लिफ्टेड हर ओफ दा बैट एंड इस कस्टमरी लेट हर अन दे ग्राउंड और उसे हमने ग्राउंड पर लेटा थिया कवर्ड हर विदे देड श्टाउट और उन पर एक लाल रंग का कफन ढख दिया गया मौर्निंग कर रहे थी सभी लोग बिलाप कर रहे थी कुछ घंटों तक और कुछ आवश्यक प्रबंद किये गए जिससे उनका फ्यूनरल यानि दाश संसकार या जा सके और इस प्रकास से जब सूरत छुप रहा था उसके कमरे और बरामदे में सुनहरी रोश्णी की चमक फैले हुई थी वी स्टाप्ट हाफ वे इन दा कोट यार और बरामदे में कमरे में जो थे हम आंगन में ही बीज में रुख गए सारे बरामदे में कमरे में ठीक वहाँ जहां बहर मृत लेटी हुई थी सकत लाल कफन में लिप्टी पड़ी थी और सेक्डो चिडियां फर्स पर बिख्री हुई बैठी थी कोई भी चिडियां आवाज नहीं कर रही थी हमें पक्षियों के प्रती संबेदना हुई और मेरी माँ सब के लिए रोटियां ले करके आई छोटे छोटे टुकडे करके जैसे दादी क्या करते थी उन चिडियों की तरफ फेक दिया गया लेकिन चिडियों ने रोटी नहीं खाई उन्होंने रोटी पर कोई ध्यान नहीं दिया जब दादी के शव को लेकर के लोग चले गए तो चिडियां चुकचाफ उड़ गई अगले दिन सफाई बाले ने रोटी के टुकडे ज़ाडू से इकठा करके कोड़े दान में डाल दिये इस प्रकार एक की दादी का यह है चित्र उन्होंने लिखा है जिसमें अपनी दादी के बारे में बताया है अगर आपको इससे समन्दित कोई भी प्रेशन है तो कमेंट सेक्षन में कमेंट करके आप पूर सरते हैं